Hi friends, welcome to English Study Point. Friends, today I am going to discuss with you about rhetoric and prosody. सबसे पहले बात करते हैं rhetoric क्या होता है। सो बेसिकली rhetoric का मतलब होता है लैंग्वेज को यूज़ करने की कला को rhetoric कहा जाता है। एंड लैंग्वेज क्या है? लैंग्वेज एक वो मीडियम है जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, अपनी बातों को दूसरों के सामने एक्सप्रेस कर सकते हैं। एंड हम अपनी बातों को कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं? वर्ड्स का यूज़ करके हम अपनी बातों को दूसरों के सामने एक्सप्रेस कर सकते हैं। सो, हम अपनी बातों को जब भी दूसरों के सामने एक्सप्रेस करें तो हम जो है वर्ड्स को इतने सेलेक्टिवली ढंग से चूज़ करें एंड वो हमारे वर्ड्स ऐसे हों कि जिसके थ्रू एक इंसान जो है दूसरों की थिंकिंग के अंदर बदलाव ला सके। यानी एक इंसान जो है जब भी दूसरों की थिंकिंग के अंदर बदलाव ला सकता है या फिर उन्हें अपनी बातों के से जो है इम्प्रेस कर सकता है, उसे कहा जाता है rhetoric. एंड ये जो rhetoric का आइडिया है, ये rhetoric का आइडिया प्लेटो ने दिया था। एंड अब बात करते हैं कि प्लेटो जो है rhetoric को किस तरीके से डिफाइन करते हैं। वो कहते हैं कि rhetoric उनके लिए art of winning the soul by discourse है। यानी rhetoric एक तरीके की आर्ट है जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, इसके थ्रू हम जो है चीज़ों को डिस्कस करते समय जो है दूसरों को हम अपनी बातों से इम्प्रेस कर सकते हैं, उन, उनके मन को जीत सकते हैं एंड उनकी आत्मा को जीत सकते हैं। हम अपने आइडियाज़ से जो है दूसरों को इम्प्रेस कर सकते हैं। ये rhetoric है। एंड rhetoric से जो है हम क्या कर सकते हैं, हम अपनी आ, मतलब दूसरों को हम जो है इम्प्रेस कर सकते हैं अपनी बातों से। Then rhetoric devices were invented, there were techniques of language. कि कहा जाता है जब rhetoric डिवाइसेस इन्वेंट हुई थी तो बहुत सारी तरीके की लैंग्वेज की टेक्निक्स थी जिसके थ्रू एक स्पीकर क्या कर सकता है, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से जो है अपनी ऑडियंस का दिल जो है जीत सकता है। So there were techniques of language used to direct an audience to a speaker's point of view. कहने का मतलब है कि इसके थ्रू क्या कर सकते हैं हम, स्पीकर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है ऑडियंस को अवगत करवा सकते हैं, डायरेक्ट कर सकते हैं। ऑडियंस स्पीकर क्या कर सकता है, अपने points of point of view देकर जो है ऑडियंस को गाइड कर सकता है with the help of language use. Then हम rhetoric से जो है दूसरों को कन्विंस भी कर सकते हैं अपनी बातों से। Then formalised study of rhetorics began in ancient Greeks. कि rhetorics की स्टडी कहाँ से शुरू हुई थी, एंशिएंट ग्रीस से एंड साथ ही साथ रोम से। ये एक तरीके की क्या है, फाउंडेशनल एलिमेंट है उनके लिए, जिसे जो है वो एजुकेशन सेक्टर में यूज़ किया कर सक, करते थे। एंड इसे कहा जाता है, rhetoric को कहा जाता है आर्ट ऑफ इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन। इसके थ्रू क्या कर सकते हैं, ये rhetoric एक आर्ट है, कला है, जिसके थ्रू हम जो है दूसरों से इफ़ेक्टिवली कम्युनिकेट कर सकते हैं, हम अपने आइडियाज़ से दूसरों को इम्प्रेस कर सकते हैं, उनकी थिंकिंग के अंदर हम चेंजेस ला सकते हैं। This is known as rhetorics and इसे ही रेटोरिक्स कहा जाता है। एंड रेटोरिक्स में क्या-क्या आ जा स-, आता है, जैसे कि मेटाफर, सेटायर, एंटीथीसिस, ये सारे ही क्या है, ये रेटोरिकल डिवाइसेस है which help in conveying thoughts to the people effectively. इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, हम अपने थॉट्स को जो है इफेक्टिवली दूसरों के सामने कन्वे कर सकते हैं। Then words you, uh, you choose are important, कि जब भी आप अपनी बातों को एक्सप्रेस करते हो दूसरों के सामने तो वर्ड्स जो है, मतलब वर्ड्स को सेलेक्टिव तरीके से चूज़ करो एंड देन अपनी बातों को एक्सप्रेस करो, एंड इसे ही कहा जाता है rhetorical devices. Rhetorical devices are particularly useful devices, कि रेटोरिकल डिवाइसेस जो है वो बहुत यूज़फुल काम आने वाली डिवाइस होती है, जिसके थ्रू क्या कर स-, किया जा सकता है, ऑडियंस की जो अटेंशन है वो ग्रैब की जा सकती है। एंड ऑडियंस की अटेंशन को ग्रैब ही नहीं बल्कि जो है उन्हें जो है स्पीकर के पॉइंट ऑफ व्यू से डायरेक्ट किया जा सकता है इसके थ्रू, रेटोरिकल डिवाइसेस के थ्रू। एंड रेटोरिकल डिवाइसेस में क्या-क्या बातें की जाती है, it talks about pace of your speech, कि स्पीकर की, जब भी स्पीकर जो है स्पीच देता है तो उसकी पेस के बारे में बताया जाता है। इसमें मतलब क्या-क्या बातें बताई जाती हैं। सो बेसिकली इसमें ये बताया जाता है कि स्पीकर स्पीच देते वक्त कैसी स्पीड से जो है दूसरों के सामने अपने आइडियाज़ को कन्वे कर रहा है, एंड साथ ही साथ उन, उसकी वॉइस ऑफ टोन के बारे में बताया जाता है, एंड साथ ही साथ स्पीकर की ओवरऑल बॉडी लैंग्वेज कैसी है उसके बारे में भी रेटोरिकल डिवाइसेस से हमें पता चल सकता है। ऑडियंस जो है उन्हें जज कर सकती है एक स्पीकर को। देन अब बात करते हैं prosody के बारे में। सो prosody किससे डील करती है? रिदम और राइम से prosody डील करती है। एंड इसमें क्या किया जा सकता है, study of all the elements, कि इसमें हर तरीके की एलिमेंट्स के बारे में स्टडी की जाती है जिसके थ्रू जो है रिदमिक इफेक्ट को क्रिएट किया जा सकता है पोइट्री के अंदर। एंड इसे मोस्टली किस में यूज़ किया जाता है, प्रो स्पीचेस में prosody का यूज़ किया जाता है। एंड इसमें क्या-क्या एलिमेंट्स जो है यूज़ किए जाते हैं, जैसे रीडिंग अलाउड, कि जब भी हम रीड करें तब लाउडली रीड करें, पॉज देकर रीड करें, एंड अपनी वॉइस को जो है कभी-कभार मतलब धीमी वॉइस से जो है रीड करें, और किसी-किसी मतलब जब भी रीड करें तो किसी-किसी वर्ड्स पे जो है स्ट्रेस दें। So it consist of elements used in reading aloud like pause, low your voice, stress on certain words. It refers to the rules of pronunciation of a language, कि prosody का मतलब क्या होता है कि लैंग्वेज के अंदर जो है हम किस तरीके से प्रोनाउंशिएट कर रहे हैं किसी चीज़ को, उसके रूल को जो है prosody बोला जाता है, as well as rules for versification. इसमें जो है किस तरीके से जो है हमें चीज़ों को वर्सिफाई करना है। वर्सिफिकेशन का मतलब होता है Art of writing poetry. Versification का मतलब होता है आर्ट ऑफ राइटिंग पोएट्री या फिर science of writing poetry is called as versification. So it refers to the rules of pronunciation of a language. कि कहा जाता है कि हम लैंग्वेज के अंदर किसी चीज़ को जब प्रोनाउंस करते हैं तो उसके रूल को भी prosody बोला जाता है एंड साथ ही साथ वर्सिफिकेशन के रूल को भी, यानी पोएट्री को क्रिएट करते वक्त जब हम जिन भी रूल्स को फॉलो करते हैं तो उसे भी prosody बोला जाता है। How to convert a prose piece into poetry, कि किसी भी प्रोज को हम कैसे पोएट्री में कन्वर्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ हम जो है कैसे वर्ड्स को ऐड कर सकते हैं रिदमिक इफ़ेक्ट को लाने के लिए। It is the study of meter. Prosody क्या है कि meter, lyric, rhyme, rhythm, epic, dramatic poetry की स्टडी को prosody बोला जाता है। Then form of poetry. A poem is known as a poem because it has rhythm. कि किसी पोएम को पोएम क्यों बोला जाता है? क्योंकि उसके अंदर रिदम होती है, राइम होती है एंड यही जो दो होते हैं ये पोएट्री के एलिमेंट्स होते हैं। रिदम और राइम जो है ये पोएट्री के टू एलिमेंट्स होते हैं। एंड रिदम कैसे आती है? राइम और मीटर का यूज़ करके जो है रिदम आती है। देन फ्रेंड्स, इसी के साथ ये लेक्चर ओवर होता है। And friends, please don't forget to like, share, comment and subscribe. Hope this lecture will help you in your UGC NET English Literature exams. Thanks friends for watching.